8 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को जन्मे Akhil Akkineni एक प्रमुख भारतीय अभिनेता हैं, जो मुख्य रूप से Telugu फिल्म उद्योग में काम करते हैं। वह प्रतिष्ठित Akkineni परिवार से हैं, जो Telugu cinema का पर्याय है। Akhil अभिनेता Akkineni Nagarjuna और Lakshmi Ramanaidu Daggubati के छोटे बेटे और प्रसिद्ध Telugu अभिनेता Akkineni Nageswara Rao के पोते हैं। आइए Akhil Akkineni की ऊंचाई, वजन, उम्र, मामले, परिवार और सिनेमा की दुनिया में उनकी आकर्षक यात्रा के बारे में विस्तार से जानें। ऊंचाई और वजन। Akhil Akkineni लगभग 5 फीट 10 इंच 178 सेंटीमीटर की ऊंचाई के साथ खड़े हैं। उनकी सुव्यवस्थित काया और फिटनेस दिनचर्या उनकी आकर्षक और शानदार ऑनस्क्रीन उपस्थिति में योगदान करती है। हालांकि फिटनेस दिनचर्या और फिल्मी भूमिकाओं के कारण उनके वजन के बारे में विशिष्ट विवरण समय के साथ भिन्न हो सकते हैं, उन्हें एक फिट और स्वस्थ जीवन शैली बनाए रखने के लिए जाना जाता है। आयु 2023 तक Akhil Akkineni 29 वर्ष के हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में जन्मे वह अपेक्षाकृत कम उम्र में Telugu फिल्म उद्योग में एक प्रमुख व्यक्ति बन गए। अपनी युवावस्था के बावजूद Akhil ने उल्लेखनीय अभिनय कौशल का प्रदर्शन किया है और एक महत्वपूर्ण प्रशंसक बनाया है। पारिवारिक पृष्ठभूमि। Akhil Akkineni Telugu फिल्म उद्योग में गहरी जड़ें जमाए हुए परिवार से आते हैं। उनके पिता Akkineni Nagarjuna एक बहुमुखी अभिनेता और टॉलीवुड में एक प्रमुख व्यक्ति हैं। उनकी मां Lakshmi Ramanaidu Daggubati प्रमुख दग्गुबाती परिवार से हैं। Akhil के दादा Akkineni Nageswara Rao एक प्रसिद्ध अभिनेता थे और उनके नाना दग्गुबाती रामानायडू एक शानदार फिल्म निर्माता थे। Akkineni परिवार कई दशकों से Telugu cinema में अपने योगदान के लिए प्रसिद्ध है और Akhil इस प्रतिष्ठित विरासत के नवीनतम पथप्रदर्शक हैं। उन्होंने पारिवारिक परंपरा को जुनून के साथ अपनाया है और उद्योग में अपनी जगह बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं।
जीवनी। Akhil Akkineni का मनोरंजन की दुनिया में कदम कम उम्र में ही शुरू हो गया था। अभिनेताओं के परिवार में पैदा होने के बावजूद Akhil ने अभिनय में पदार्पण करने से पहले अन्य रुचियों की खोज की। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा चैतन्य विद्यालय से पूरी की और बाद में संयुक्त राज्य अमेरिका में अपनी उच्च शिक्षा प्राप्त की। 2014 में Akhil Akkineni ने film Akhil the power of Jua से फिल्म उद्योग में धमाकेदार एंट्री की। वी वी विनायक द्वारा निर्देशित इस फिल्म में Akhil की गतिशील स्क्रीन उपस्थिति और एक्शन दृश्यों को कुशलता से करने की उनकी क्षमता प्रदर्शित की गई। हालांकि फिल्म को मिश्रित समीक्षाएं मिलीं, लेकिन Akhil के पहले प्रदर्शन को व्यापक रूप से सराहा गया। अपने डेब्यू के बाद Akhil ने होलो 2017 और मिस्टर मजनू 2019 जैसी फिल्मों में काम किया। विक्रम कुमार द्वारा निर्देशित होलो में Akhil को रोमांटिक अवतार में दिखाया गया है और इसकी आकर्षक कहानी और प्रदर्शन के लिए इसे सकारात्मक समीक्षा मिली है। वेंकी एटलुरी द्वारा निर्देशित मिस्टर मजनू में Akhil ने एक आकर्षक और सौम्य किरदार निभाकर अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। अपने शुरुआती करियर में उतार-चढ़ाव का सामना करने के बावजूद Akhil Akkineni उत्कृष्टता की खोज में लगातार लगे रहे हैं। वह एक अभिनेता के रूप में लगातार विकसित हो रहे हैं और सिल्वर स्क्रीन पर मनोरंजक और प्रभावशाली प्रदर्शन देने के लिए समर्पित हैं। मामले। Akhil Akkineni की निजी जिंदगी अक्सर उनके प्रशंसकों और मीडिया के बीच दिलचस्पी का विषय रही है। अभिनेता को अपने निजी जीवन को गुप्त रखने के लिए जाना जाता है, लेकिन उनके रिश्तों के बारे में अटकलें और अफवाहें कभी-कभी सुर्खियां बनती हैं। ऐसी जानकारी को सावधानी से लेना आवश्यक है, क्योंकि मशहूर हस्तियां अक्सर अपने निजी मामलों को लोगों की नज़रों से दूर रखना पसंद करती हैं। फिलहाल Akhil ने अपने रिश्तों को लेकर कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है। प्रशंसक उनके निजी जीवन के बारे में अपडेट का बेसब्री से इंतजार करते हैं, लेकिन जब दिल के मामलों पर चर्चा करने की बात आती है तो अभिनेता ने कम प्रोफाइल बनाए रखी है। अंत में Akhil Akkineni Telugu फिल्म उद्योग में एक होनहार प्रतिभा के रूप में खड़े हैं, जो प्रतिष्ठित Akkineni परिवार की विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं।
अपनी कला के प्रति उनके समर्पण और उनकी शानदार ऑन स्क्रीन उपस्थिति ने उन्हें देश भर के प्रशंसकों का चहेता बना दिया है। जैसे जैसे वह विविध भूमिकाओं और शैलियों का पता लगाना जारी रखता है, इस युवा और गतिशील अभिनेता का भविष्य उज्जवल दिखता है। सिनेमा की दुनिया में Akhil की यात्रा देखने लायक है, क्योंकि उनका लक्ष्य Telugu cinema की समृद्ध टेपेस्ट्री पर एक अमिट छाप छोड़ना है।